Karakat में आप लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं, आपके बड़े भाई हैं संतोष सिंह जी जो कि मंत्री हैं बिहार सरकार में, कैसे देखते हैं Karakat में लड़ाई तो कड़ी हो गई ना?
कुछ लोग आके, अब जो भाई सेलिब्रिटी है और भोजपुरी जगत का हीरो है तो उसको देखने के लिए स्वाभाविक से लोग जा रहे हैं। जीतन मांझी का पार्टी, आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का पार्टी, हर संकट ब्लॉक स्तर, पंचायत स्तर पे बूथ पालक भी है, लेकिन आज Pawan Singh का कहीं भी संगठन के नाम पे कुछ नहीं है। क्या कहें, Pawan Singh जल्दीबाजी कर दिए। राजनीति में ऐसी जल्दीबाजी निर्णय नहीं लेना चाहिए।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। अगर आप बिहार के सासाराम ज़िले में आते हैं तो सासाराम ज़िले में काफ़ी पहाड़ देखने को आपको मिलेंगे। पहाड़ पर्वत के घेरे में ही सासाराम ज़िला बसा हुआ है। कुछ वैसा ही घेरा बन गया है, उस कुछ वैसे ही घेरे में घिर गए हैं उपेंद्र कुशवाहा। हम बात करेंगे Karakat Lok Sabha क्षेत्र की, क्योंकि सासाराम के भी कुछ जो क्षेत्र हैं वो Karakat Lok Sabha में आते हैं। हमारे साथ Alok Singh मौजूद हैं। देखिए, प्यार से तो लोग इन्हें बहुत कुछ कहते हैं, चुनाव भी लड़े हैं, लेकिन हम पहले बात करेंगे आप Karakat को लेकर के। Karakat में आप लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं, आपके बड़े भाई हैं संतोष सिंह जी जो कि मंत्री हैं बिहार सरकार में, कैसे देखते हैं Karakat में लड़ाई तो कड़ी हो गई ना?
सबसे पहले आलोक जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको। Karakat में एक हवा क्रिएट किया गया है, लड़ाई तो ऐसे नहीं है, लेकिन कुछ लोग आके, अब जो भाई सेलिब्रिटी है और भोजपुरी जगत का हीरो है तो उसको देखने के लिए स्वाभाविक से लोग जा रहे हैं। और Karakat में हम लोग के हिसाब से चूँकि उपेंद्र कुशवाहा उस एनडीए गठबंधन के प्रत्याशी हैं जिसके पीछे नरेंद्र मोदी का ताकत है, जिसके पीछे माननीय श्री नीतीश कुमार जी का ताकत है, चिराग पासवान जी का ताकत है और जीतन राम मांझी का ताकत है। क्योंकि हिंदुस्तान के 140 करोड़ देश पे प्रधानमंत्री मंत्री का लाभकारी योजना जो डायरेक्ट गरीब को पाँच किलो अनाज, क्या पाँच किलो अनाज जो को फ्री में मिल रहा है वो वो छिनवाना चाहता है। पाँच लाख आयुष्मान योजना, प्रधानमंत्री का जो प्रधानमंत्री सरकारी योजना के तहत जो गरीबों को घर मिलता है, फिर दो हज़ार रुपया प्रति मंथ जो किसान को महीना मिलता है, उसके बाद उज्ज्वला गैस योजना, उसके बाद देख रहे हैं राम मंदिर, धारा तीन सौ सत्तर, तमाम योजना हिंदुस्तान की जनता और Karakat की जनता ये समझ चुकी है कि मुझे फिर वापस दो हज़ार पाँच में के पहले मुड़कटवा को जीतने नहीं देना है।
आप मुड़कटवा कह रहे हैं?
बिल्कुल। अब दो हज़ार पाँच के पहले आप देखे होंगे कि हमारे ही समाज के ज्वाला सिंह की हत्या, एक शरण सिंह की हत्या, कितनी लोग, तमाम लोगों की हत्या का, और आज भी जिस तरह से खासकर मेरी जाति के लोग जो दो हज़ार पाँच के पहले झेले हैं, ये जब समाजी उन्माद में पूरा विवाद चल रहा था, आज दो हज़ार पाँच के बाद जब नीतीश कुमार जी आए, इसके बाद समाज में समरसता बढ़ा और छः बजे के बाद खा, खासकर मेरे समाज के लोग छः बजे के बाद घर में अपने अंदर सुरक्षित हो जाते थे कि जिसके कि उनकी हत्या ना हो जाए।
चलिए, तो आप समाज की बात करें, आपके ही समाज से तो Pawan Singh आते हैं, कह रहे हैं कि हम निर्दलीय हैं,
देखिए, Pawan Singh आते हैं ज़रूर मेरे समाज से, लेकिन Pawan Singh का भूमिका एक समाज में राजनीतिक तौर पे और सामाजिक सेवा में कुछ नहीं रहा।
समाज सेवा नहीं करते हैं,
अभी आप बता दें एक भी सामाजिक सेवा। Pawan Singh का नाम जो भोजपुरी सम्राट, भोजपुरी हीरो हैं और भोजपुरी के लोग उनको बोलते हैं कि नहीं सम्राट हैं, वाकई में हैं भी हीरो, लेकिन समाज के प्रति राजनीति में जो सेवा करता है, जिसकी सामाजिक दायित्व है, Pawan Singh अभी पिछले दो महीना के पहले और कभी भी पाँच सात साल में जितने समय से ये फिल्म लाइन में आए हैं या हीरो बने हैं, उसके पहले एक भी सामाजिक उदाहरण वो दे दें कि नहीं हम समाज के लिए कुछ किए हैं।
समाज के लिए कुछ नहीं किया।
बिल्कुल नहीं।
अच्छा, लेकिन आप समाज की बात कर रहे हैं, लोग तो यहाँ पर आपको भी Bahubali कहते हैं कि Alok Singh Bahubali हैं बढ़ के,
अब तो Bahubali लोग मुझे कहते हैं। अब ये बता दें आलोक जी कि जैसे मान लीजिए कि किसी समाज में कुछ लोग जैसे गलत करते हैं तो गलत को रोकना अगर Bahubali लोग समझे तो बात अलग है, लेकिन हम तो उसके लिए भी हैं, जो मेरा बात नहीं सुनते भी हैं उनको भी प्रणाम करते हैं,
मतलब जो आपका तिरस्कार कर रहे हैं उनको भी प्रणाम, आप उनको प्रणाम करते हैं।
उनको भी प्रणाम करते हैं, बिल्कुल प्रणाम करते हैं,
लगता है कि अब Karakat में, क्योंकि अब नरेंद्र मोदी भी आ रहे हैं, नीतीश कुमार की सभाएं हुई हैं, माहौल यहाँ बदला है।
बिल्कुल। पच्चीस
वो तो कह रहे हैं कि Pawan Singh कह रहे हैं कोई टक्कर में मेरे हैं ही नहीं।
अब देखिए आलोक जी, Karakat Lok Sabha में आठ प्रखंड रोहतास में है और छः प्रखंड औरंगाबाद में है, चौदह प्रखंड है और दो हज़ार सत्ताईस बूथ है। अब उनका नाम हम नहीं लेना चाहेंगे, लेकिन जो भी निर्दलीय प्रत्याशी लड़ता है, एक उसके पास संगठन पहली बात नहीं होता है, और दूसरा चीज़ कि आप हर पोलिंग बूथ पे जो पाँच पाँच एजेंट बनते हैं, और भारतीय जनता पार्टी उपेंद्र कुशवाहा का राष्ट्रीय लोक मोर्चा पार्टी, जीतन मांझी का पार्टी, आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का पार्टी, हर संकट ब्लॉक स्तर पंचायत स्तर पे बूथ पालक भी है। लेकिन आज Pawan Singh का कहीं भी संगठन के नाम पे कुछ नहीं है, और निर्दलीय प्रत्याशी Lok Sabha में चुनाव जीतना बहुत मुश्किल काम है।
तो आपको लगता है कि जो यहाँ के राजपूत समाज के लोग हैं वो अपना वोट बर्बाद नहीं करेंगे?
एक बात मैं बता दूं कि मेरा समाज जब भी, आप इतिहास उठा के पढ़ लीजिए, यह देश आज़ाद के पहले और आज़ाद के बाद कोई भी राजपूत का इतिहास आप देखेंगे तो राष्ट्र सेवा के लिए, राष्ट्र निर्माण के लिए किया है, और Lok Sabha का चुनाव ये राष्ट्र और देश के लिए हो रहा है।
मतलब महाराणा प्रताप और वीर कुंवर सिंह के जो वंशज हैं वो राष्ट्र निर्माण में ही रहेंगे।
बिल्कुल, आप देख लीजिए महाराणा प्रताप घास की रोटी खाई उन्होंने, मुगलों से लड़ाई लड़ा, और यहाँ देख लीजिए हम लोग के समाज के वीर कुंवर सिंह जो अपना हाथ काट के कैसे कैसे लड़ाई लड़े, और कहीं भी एक भी समाज का मेरा उदाहरण बता दीजिए, राज खासकर राजपूत जाति से, कि जो राष्ट्र निर्माण हो उसका कहीं से विरोध किया हो, राष्ट्र निर्माण के खिलाफ अपना समर्थन या अपना मत दिया हो, कहीं भी नहीं।
वीर कुंवर सिंह, देखिए Alok Singh हमारे साथ थे, क्या कुछ उन्होंने कहा है विभिन्न विषयों पर, जब हमने उनको Bahubali कहा उनके ही घर में है, क्या कुछ उन्होंने जवाब दिया है। जो इनका तिरस्कार कर रहे हैं उनको भी ये प्रणाम करते हैं, उनको भी नमस्कार कर रहे हैं। आपने सुना है सासाराम ज़िले में है रोहतास, औरंगाबाद की जो क्षेत्र हैं जहां पर Karakat Lok Sabha है, जिन विधानसभाओं में जहां प्रचार प्रसार हो रहा है, सासाराम का भी कुछ हिस्सा काराकाट में आता है लगता है शायद।
बिल्कुल सासाराम, देखिए सासाराम जैसे ये सासाराम विधानसभा, जैसे रोहतास में डिहरी विधानसभा, नोखा विधानसभा और काराकाट विधानसभा, और उधर औरंगाबाद के तीन हैं।
हम्म। हाँ वो तीन और औरंगाबाद की तीन है उधर है जी।
और जहाँ तक आप आलोक जी, खासकर एक आपसे विशेष बता दूं कि जो मेरे समाज को बदनाम कर रहा है, अगर आज भी मोदी के इतने भक्त हैं मेरे समाज के लोग कि अगर कोई नेता भी अगर उनके गांव में न जाए तो आज भी 40 से 50 परसेंट, चूँकि श्री नरेंद्र मोदी ने वैसा ताकतवर सवर्णों के लिए काम किया जो कोई नेता 10 परसेंट का आरक्षण जो मिला, कितने मेरे समाज का और, और कितने भी स्वर्ण समाज के लोग उस 10 परसेंट से बहुत ही लाभान्वित हो रहे हैं। तो कोई अपने बच्चे का भविष्य, कोई गरीब अपना पाँच किलो का अनाज, कोई गरीब अपना पाँच लाख आयुष्मान का, ये सब चीज़ नहीं न करेगा कि जिससे ये छीन जाए और फिर वापस वही सरकार आ जाए जो लूटने वाली सरकार, एक तरफ तरह घोटालाबाज, एक तरफ दे रहे हैं राष्ट्र का निर्माण। अरे वह नरेंद्र प्रधानमंत्री है जो कि अभिनंदन के जाने के 24 घंटा के अंदर जो देश को वापस कर दे पाकिस्तान।
और यही पवन सिंह उनका गुणगान गा रहे थे, यही पवन सिंह ने गाना गाया था।
अब तो देखिए क्या कहें, Pawan Singh जल्दीबाजी कर दिए। राजनीति में ऐसी जल्दीबाजी निर्णय नहीं लेना चाहिए। दस साल जिन्होंने सेवा बीजेपी का किया, थोड़ा इंतजार कर लेना कर लेना चाहिए था। बीजेपी उनको बहुत लेके जाता, लेकिन निर्दलीय चुनाव लड़ना, एक समाज को ले जाके सब आंख में झोंक देना, चूँकि बीजेपी राजपूत राजपूत को सत्रह में से पाँच सीट दिया है और एनडीए गठबंधन सात सीट दिया है, चालीस में से सात। एनडीए गठबंधन जितना राजपूत जाति के लिए करता है और करेगा, शायद कोई पार्टी करता है। इसलिए मेरे समाज के लोग कहीं बहकावे में नहीं आएंगे और फिर वापस 2005 के पहले नहीं जाएंगे, जिससे कि उनको हत, उनकी हत्या हो और उनके ज़मीन पर फिर लोग लाल झंडा गाड़े।
जमीन पर अपने लोग लाल झंडा नहीं करवाएंगे। Alok Singh हमारे साथ है, क्या कुछ उन्होंने खुलकर कहा है। काराकाट की राजनीति में देखिए दिन प्रतिदिन बदलाव होता जा रहा है, आप समझ रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।